कि जात्रों तक्षा जारवी के व्यावसायक अध्यान विस्साय ते अंतरगत हम एक आई तीन में नीजी छेत्रेवं साविनिक छेत्र का अध्यान कर रहे हैं कि यहां साविनिक छेत्र के अंतरगत जो है इसको तीन स्वरूपों में साविनिक छेत्र को पाया गया जिसमें एक था विभागिय संगठन और दूसरा जो है सार्वजनिक निगम और तीसरा जिसका हम आज यहां पर अध्यान करेंगे सरकारी कमपनी तो विभागी संगठन जो हैं यह सार्वजनिक उद्यम की सबसे प्राचिंटम पड़ा लिए हैं जैसे ढाक तार रेलवे सुरक्षा उद्यव जो हमने देखें यह विभागी संगठन के अंतरगत आते ह वही सार्वजनिक निगम के अंतरगत जो है ऐसे उपकरम थे जिनकी स्थापना किसी निश्यत व्यापार को चलाने इवं बित्ती उद्देश को प्राप्त करने के लिए किसी अधिनियम विसेश के अंतरगत की गई थे वो कहलाते थे सार्वजनिक निगम अब यहां पर हम अध्यन करेंगे सरकारी कंपनियां क्या कहला रही है तो जैसा कि नाम से सपष्ट है सरकारी कंपनी मतलब सरकार के द्वारा स्थित स्थापित सरकारी कंपनी इसमें पूंजी जो है इसकी है सरकार की है तो यह हम आगे परिवासा के तोर पर जानेंगे कि सरकारी कंपनी क्या कि साजनिक निगम के दोशों को दूर करने के लिए उन कमियों को दूर करने के लिए सरकारी कंपनी के स्वरूप को चुन्ना भारत सरकार के द्वारा प्रारम किया गया भारत में जो है अब तक अधिकांज साजनिक अध्यम सरकारी कंपनी के रूप में इस्थापित किये गए तो यहां पर जो साहभने निगमों की कमिया थी, उन कमियों को दूर करने के लिए, सरकारी कंपनियों के स्वरूप कर चैयन, किया गया तो कंपनी अधिनियम 1976 के अनुसार, सरकारी कंपनी क्या है सरकारी कंपनी से बिराए उस कंपनी से है जिसकी कुल पूंजी का आधे से अधिक भाग पर था इंक्यावन प्रत्सत भाग इसके पास है या तो केंदरी सरकार के पास या फिर यहाँ पर राज्य सरकार के पास है या कुछ हिस्सा जो है केंदरी सरकार के पास और बाकी एक या एक से अधिक राज्य सरकारों के पास है तो कंपनी अधिनियम 1956 के अंसार सरकारी कंपनी से आसा है उस कंपनी से जिसकी कुल पूंजी का आधे से अधिक हिस्सा इंक्यावन प्रत्सत जो है केंदरी सरकार के पास ह है या उसमें से और हिस्ता सर्कार के पास की थी से प्रधान अन्सेदारिता है यहां पर विकल्पiest पूजी सरकार के साती नहींत्रन किसके पास थुए सरकार के पस थृषऑ सरकार के पास है तो ऐसी कंपणी कहनाती है और कि इसके वाद हम जानेंगे कि सरकारी कंप्पनी की विसेस्ताइं कौन-कौन सी है। तो जैसा कि स्परश्ट है यह एक क्या है निगमी संस्ता है। निगम के रूप में। इसका निर्माण जो है देश के इतरगत किया जाता है। जो द्योग प्रवसाय के स्थापना से संब्द जो भी सावन कानून है जनरल उसके अंतरगत की अजाते हैं साथी ये भारती कंपनी अधिमियम 2013 के अंतरगत इसकी स्थापना होती है तो यह एक निगमी संस्ता है दूसरा बिंदू है इसका अंस पूंजी अंस पूंजी जैसा पूंजी होता है तो यहाँ पर इंक्यावन प्रस्था जो हिस्सा होता है वह सरकारी पूंजी का हुटा ओर यह इसका हिस्सिदारी जो है किसके पास के पास होती है केंद्र या राज्जिजशरकारWow के पास होता है परसेंट बचा हुए एद बात करें हम संचालक की कमपनी का जो संचालन किसके द्वारा होता है तो सरकार के द्वारा नियुक्त होते हैं सरकारी कमपनी के जो भी प्रवंदकी संचालक से जुड़े हुए उनकी नियुक्ति कोन करता है सरकार करता है। बाकि कुछ भारती फर्मों और विदेशी फर्मों की सहवागिता के आधार पर भी संचाल कों का चैयन यहां पर किया जाता है। तो तीसरे ही जो पर शेषता है वो है संचाला। चोथी बात करते हम पारसद अंतर्मियम। पार्षाथ सीमा नियम होते हैं वो कंपनी के मूल चार्टर होते हैं रठाथ जिन चार्टर नीमों के आधार पर कंपनी अपने प्रवंध की विवस्थता को संचालित कर पर पार्षा सीमा नियम से जोड़े हुए संसोधरने कर सकते हैं यदि किसी प्रटार का कोई परिवरतन करना है तो हम उसमें परिवयरतन कर सकते फिर बात करते हैं हम कंपनी की बित्ते वेवस्था की कंपनी की जो पूंजी है वो कहां से तो इसमें सरकारी पूंजी जैसा की बताया लगी होती है साथी बित्ते वेवस्था के लिए ये क्या है सोतंत्र है साथी जो भी उसको कंपनी से आए प्राप्त होती है कंपनी के व्यापार व्यवसाद्व जो भी उसको आए प्राप्त होती है उसको वह अपने पास रखती है साथ ही जो भी एक्सपेंडीचर खर्च हैं वह करने के लिए क्या है वह स्वतंत्र है तो यह है सरकारी कंपनी की विशेष्था है अब इसके बार हम देखेंगे कि सरकारी कंपनी के गोण या महत्व या लाव कौन कौन से है तो सबसे पहली बात तो यह है कि सरकारी कंपनी के निर्माण में क्या है आसानी है सरलता है इसकी स्ठापना जो है सरल एवम निर्माण है तू प्रिष्थ अधिनियम की आवेश्था नहीं जो कंपनी अधिनियम 2013 है उसके अंतर गज्व इसकी स्ठापना की जाती है फिर बात करें हम लोज की परिवर्थन की कि कंपनी का यदी के पूझी इस वरूप किंब की पूझी में यदि हमें कोई परिवर्तन करना है तो परिवर्तन कर सकते हैं साथि सवायत्त्त्त से यहां स्वायम के द्वारा गहां dopamine किया जाता है स्वायम के दौरा उसको बीचे जाता है और स्वायम ऊसक स्वायत्त्त कर सकते हैं कि साथी ञोकर साही एक्षोर नियांत्रम इसमें को होता है तो अधिक स्वाता जो इसमें कात्थ होती है नीटियों की बात करें हम हम तो दिश्टी कंपनी की ब्य смотреть के तरह यह भी ब्यवसाइक कि नीटी वह सिद्धानतों को अपना सकती अर्था जिस प्रकार से एक नीजी कंपनी की जो व्योसाय से संबंदित नीटी होती है एक उसी प्रकार की नीटी को यह सरकारी कंपनी भी यहां अपना सकती सिद्धानतों फिर बात करें हम कुशणly प्रवंद की तो निजी कम्पनी के सह्योग के काणा प्रवंद की कुशलता जो है तक्निकी जियान यह वं बिसुष्टा 2 प्राप्त के तो चुकि यहां पर निजी कम्पनी की थर्ज पर सरकारी कम्पनी बहुती तो जिस प्रकार से निजी कंपनी में बैतर प्रवंद की विवस्ता होती बैतर प्रवंदक होते हैं बैतर सिक्षन प्रचिक्षन होता है उनकी तक्निकी ज्यान बैतर रहता है ठीक उसी प्रकार से यहां पर भी सरकारी कंपनी में भी प्रवंद की कोशलता तक्निकी ज्यान एवं बिसिष्टता भी प्राप्त को जाते हैं तो यह है सरकारी कंपनी के गुण या महत्तु अब हम बात करें यहां पर सावजनिक छेत्र की बदलती की बर्तमान परिवेश में आज जो है सावजनिक छेत्र की भूंका किस प्रकार से बदल वही है जैसे 1991 की नई जो आर्थिक निती है उसके अंतर गज्जो है यहां पर देश की स्वतंत्रता के बाद जो है आर्थिक विकास में सावजनिक छेत्र की जो महत्रपूर्ण भूंका है बहुत बहुत तेजी से बदलिये उनने इस सु आर्थिक शेत्र को मात्र दिया गया इन सावजनिक छेत्रों में आधारिक सनरचना का जोग विकास सौपा गया योग व्यापार व्योसाय संबंद जो जुड़ी हुई बेसिक इंफरस्ट्रक्चर है उसको डेवलप करने का जिम्मेदारी सावजनिक छेत्र को सौपी गई इसमें मूल एवाम भारी उद्योग आते हैं जिनका विकास किया गया जो कि देश के आर्थिक विकास के लिए आ हाँ पर अब है दोसी बात करें नीजी छेत्र द्वारा बिशाल पुण्जी कि अपर्याप्तथके कल अधर यूदतुल् Although कट कि इंतजार होने से नीजी छेत्र द्वारा इन उत्योगों कि इस्थापना के प्रती रूची ना से उद्यों का विकार द्वारा किया गया है तो सप्थ ने छेत्र के अंतरक जो भी उपक्रमों के स्थापना की जाती है उसमें हम देखते बड़ी मातरा में पुनजी की बड़ी मातरा में संसाधनों की आभशक्ता होती है साथी लाब का इंतजार जो है स्थापना के पश्राफ जो है कमपनिन कार Kids difference करता है और लाब जो है उसको लंबे समय के बात प्रापत हो तो निजी चेतर जो है यहां पर इस उपकरम से जो हैं जोड़ने के बजाए दूर होते इसलिए चले गए क्योंकि विसाल पूंजी बड़ी मातरा में पूंजी की आवशक्ता उनको चाहिए साथ ही लाब जो है उतने लंबे समय तक वह इंतजार नहीं कर सकते तो इस प्रकार से निजी छेत्रे के रुची ना लेने के करण इन उद्ध्यों का विकास जो है सरकार के द्वारा किया गया अब 1999 में जब नई उद्ध्योंगिक नीती आर्थिक नीती लागू की गई तो अर्थिवेवस्ता को जो है तेजी से बैश्वी करण हुआ जिसमें सार्विजनिक छेत्रों को सीमित वा निजी छेत्रों का विस विस्तार किया गया जिसमें नीजी करण को प्रधानता पी गई तो यहां आप देखते हैं कि उन्नीजी सिंक्यानवें जब नई उद्ध्योंगि नीती लागू हुई तो तेजी से बैश्वी करण हुआ और साविनिक छेत्र जो है उनमें सीमित भा नीजी छेत्रों का विस हैं यहां पर काफी हद तक परिवर्थन हुआ यहां हम पिंदूओं के अलार पर देखते हैं कि साविनिक शेत्र की जो भूंका थी तो किस प्रकार से उन्नी सिंक्यानवें की और द्योगे की नीती के बाद परिवर्थित हुई तो यहां पर सबसे पहले चीज़ जो परिवर्थन लाया गया आरक्षण वा नियंत्रण में कमी उत्पादन के ऐसे छेत्र जो आरक्षण से मुक्त करने लाय किया था जिनको पादित करने का कारे मुक्रूप से सरकार के दोरा अपने हाथों में लिए उनको फिरी किया गया उन पर जो नियंत्रण था वो कम किया गया तो मूलभूत उद्योगों में गैर सरकारी शेत्रों की भागिदारी में प्रद पूर्व में जो सत्रा आरक्षित छेत्र थे उन में से सिर्फ दो छेत्र जिसमें एक परमानुगर्जा और दूसरा देल परिवार इन दो छेत्रों बसको जो है परकार के द्वारा आरक्षित रखा गया बाकी जो पूर्व में सत्रा आरक्षित छेत्र थे उन छेत्रों को नि जो license की अनिवारिता थे बहुत सारे उत्योगों के लिए, पादन के लिए जो है license फिर ही कर दिया गया। सिर्फ जो रखा गया जिसके लिए license लेना आपशक है बगर license का उत्पादन नहीं किया जासकता तो जैसे कि दूसरा तॉमाखू निर्विट, सिगरेट या सिगार साथी इलेक्ट्रानिक एवं रच्षा उपकरान से जुड़े हुए उत्पादन इसके अलाबा बिस्थोटक पदार्थ उत्पादन और खतारनाक रसाइन वाले उत्पादन इनको जो है लाइसेंस की कैटेगरी में रखा गया और जो पूर्व के सत्र आरक्षत छेत्र थे उनको सबको फ्रियोल्ड कर दिया सिर्फ दो छेत्रों को उन्होंने अपने पास रखा जिसमें एक परमाणूर जया और दियों को मुक्थ किया गया है ह। दूसरे बिंदू जो परिवर्टन में आया यहां पर रुग्ण इकायियान, साविजनिक उप में अआसी इकायियान जो की बीमार हालात मे थे बिमार चतात पर यहां पर कि जिन की लाभारजन छम्ता बहुत कम मात्रम है तो ऐसी एकाईया ऐसी बीमार एकाईया बीमार एकाईया जिनकी लाव आर्जन लाव छम्ता कम थी है उनका स्थापना व्याए पहुत अधिक मात्रम है तो ऐसी एकाईयों को क्या किया गया पॉध्योगिक एवं बित्ती पुनर्मनेन्रमान बोर्ड के अंतरगत लाया गया तो बर्तमान में सभी साविनेके एकाईयों को अब यहां पर बोर्ड यह तैय करता था कि कौन सी रुगण इकाईयों का पुनरगठन संभा हुए अर्थात ऐसी इकाईयां रुगण इकाईयां बीमार इकाईयां जिनको यदि हम पुनरगठन करते हैं दो पुनय के द्वारा राफ कंवाये जाना है वह तुठादन प्रापरली नहीं लगे और प्रापर्ली नहीं और फ्रापरली ओने लगे घहाटा कम होने लगे तो यदि ऐसी बीमार एकाईयां जिनको पुनरगठन संभव है तो उनको रखा जाए और बाकी को जो है बंद कर दिया जाए तो यहाँ पर रुग्ण एकाईयां बीमार एकाईयों के लिए और दोगे केवं बित्ती पनर्मान बोर्ड की इस्थापना की गई जो यह तै करता था कि कौन सी एकाईयां चालू रखने लाइक है या कौन से उपक्रम एकाईयां बंद करने लाइक है इसके बाद हम देखते हैं राष्ट्री नवीनी करण कोश की जो इस्थापना की गई बहुत सारी जब नीजी छेत्र में बहुत सारी काईयों को हस्तान तरत कर दिया गया तो बहुत सारी साजने के काईयां क्या होने लगी बंद होने लगी साजने के काईयों के बंद हो जाने से जो वहां कार्विरत कर्मचारी थे श्रमिक थे वह क्या हो गए बेरोजगार हुए और उनके असंतोस को दूर करने के लिए श्रमिकों को प्रसिक्षन देने हैं अब यदि जो स्रमिक बेरोजगार हुए हैं यदि वह आगे काम करने के लाइक है तो उनको दूसरी काईयों में अस्तान प्रिट किया गया तो उनको बहाँ पर प्रसिक्षन वगएरा देना साथी सेवा निवत स्रमकों को मुआपजा देने हैं तो इस को प्रयोक्त किया गया अर्थात ऐसी साविने के काईया जिनने बंद कर दिया गया और वहां के प्रसीक्षत है जो सेवा निवत हुए स्रमक उनको मुआपजा देने के लिए स्कोस का यूद किया जाता तो यह कहला तरी नभी नकरन कोश्गर इसके बाद अधिक वायात्ता प्रदान की गई सरकार द्वारा जो हैं नौट सार्विजने कुपक्रम जो भरतमान में बी अची एल भेल बीपी सी एल आई ओसी ओंजी सी सेल एटी सी एल एंटी पीएस पीटी सी एंटी पीजी गैल और एंटी एनला तो यहां हम देखें कि जो भी अची एल है भारत है भी इलेक्टिकल लिमिटेड दूसरा बी पी सी एल भारत पेट्रोलियम कार्पोरेशन लिमिटेड तीसरा आई ओसी इंटरनेशनल अलबिक कार्पोरेशन और उसके बाद ओंजी सी यहां आइल एंड नेचुरल गैस कार्पोरेशन फिर सेल इस्टील एथार्टी आफ इंडिया लिमिटेड और इसके बाद एच पी सी एल छेटवे नंबर की जो हिंदुस्तान पेट्रोलियम कार्पोरेशन इसके बाद सात्वा एंटी पी सी नेशनल थर्मल पावर कार्पोरेशन लिमिटेड और जे गैल जी ए आई एल यह गैस अथार्टी आफ इंडिया लिमिटेड और अंतिम जो एमटी एनल है महानँगर निगम टैलीफॉन निगम लिमिटेड तो बंबई और दिली जहां पर टैलीफॉन कंपणी के रूप में आपसी पूरे देश में संचार विवस्ता को सचारू बनाने के लिए महानगर टैलीफॉन निगम लिमिटेड की स्थापना क की गई तो अधिक स्वायत्तता की बात कर रहे तो सरकार द्वारा जो नौ साविने को उपक्रम है इनको नौरत्न का दर्जा किया गया था इन्हें अधिक स्वायत्तता प्रदान की गई तो यह जो साविने को उपक्रम थे नो इनको बहुत अधिक स्वायत्तता प्रदान की ग में सरकार ने जो है कम लावदायक ऐसी संस्ता हैं जिन में सरकारी पूजी लगी ती। वहां सरकारी पूजी का अपनिवेश करना शुरु किया अर्था जोंकी स्सेदारी लगी तो कम करके लगभग यहां पर 26 प्रस्त तक कम कर दिया और या फिर उससे भी कम कर दिया साथी कुछ उप्रमों को पुनर संचना कर संचाले तिया गया तथा जो संचालन की स्थिति में नहीं थे उनको क्या किया गया बंद कर दिया गया तो इस प्रकार से यहां पर जो साविनिक शेत्र की भदलती हैं भूंका थी इस संब्मन में हमने इन विंदूओं के आधार पर जाना बर्तवान परिवेशन है यहां पर कुछ अभ्यास संब्मनित प्रस्म है सरकारी कंपणी से आशा इवम उसकी विसेस्ताइं लिखना है आपको दूसरा प्रस्म है सरकारी कंपणी के गुणों को संजाईए तीसरा है परतमान संदर्व में साहलिनिक शेत्र की परिवर्ति धूम का किस प्रकार की है यहां पर आपको बिंदूबार समझाना है